हमारी वन शॉट सीरीज में आज हम लोग बात करने वाले हैं reproductivehealth के बारे में। एक औस-, एक ऐसा टॉपिक जिसके बारे में कम चर्चा की जाती है, लेकिन क्वेश्चन इस पर हर एग्जाम में आते ही हैं। तो ये हमारा आधा घंटे का लेक्चर है जिसमें, अ, reproductivehealth के सारे एस्पेक्ट के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे, डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो कहीं मत जाइए, ये आधा घंटे का वीडियो आपको दो क्वेश्चन दे सकता है, आपको neet2024 के लिए दो क्वेश्चन अवेलेबल करवा सकता है। So this is R K Shukla at, uh, NEETvinayak YouTube channel as, uh, exfaculty for allen as well as Aakash Kota. चलिए बात करते हैं reproductivehealth. तो सबसे पहले इसमें हम बात करेंगे reproductivehealth का डेफिनेशन के बारे में। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, uh, इसका डेफिनेशन, reproductivehealth का डेफिनेशन, फिर हम आगे बढ़ाएँगे और इसमें क्या-क्या हमें पढ़ना है, प्रॉब्लम एंड स्ट्रेटेजी पढ़ना है, population explosion and birth control पढ़ना है, medical termination of pregnancy, sexually transmitted disease and infertility, ये पाँच टॉपिक कुल मिलाकर हमें देखना है। सबसे पहले हम डेफिनेशन के बारे में बात कर लें तो देखो, the term reproductivehealth simply refer to healthy reproductive organ with normal function, मतलब जो हमारे मेल और फीमेल reproductivesystem है वो हेल्दी हो और उनका नॉर्मल फंक्शनिंग हो। ये इसका, अ, ट्रेडिशनल डेफिनेशन है। लेकिन अगर हम डब्ल्यू एच ओ की डेफिनेशन में जाएँगे, according to World, World Health Organization, reproductivehealth means a total well-being in all aspect of reproduction like physical, emotional, behavior and social. ठीक है, फिर हम बात करेंगे किसके बारे में। अब इसमें हमें बात करना है प्रॉब्लम एंड स्ट्रेटेजी के बारे में सबसे पहले बात करना है। तो याद रखना, अम, इंडिया पहला देश था, दुनिया का पहला देश था जिसने फैमिली प्लानिंग के बारे में सोचा। 1951 में फैमिली प्लानिंग कार्यक्रम हमारे देश में शुरू किया गया, मतलब आजादी के, आजादी के 4 साल बाद 1951 में फैमिली प्लानिंग को हमने एक्सेप्ट कर लिया। तो हम बहुत एडवांस थे इस मामले में। फिर उसके बाद, म, ये सेवेंटीज के डिकेड में आरसीएच को हमने अप्लाई किया। This is reproductive and child health care programme. बच्चों याद रखना, ये फैमिली प्लानिंग का वाइड रूप था, उसका विस्तृत रूप था, इसमें डिटेल में हमने चर्चा किया। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या था आरसीएच का? पहला ऑब्जेक्टिव था creating awareness among people, reproductivehealth को लेकर या सेक्स एजुकेशन को लेकर लोगों को अवेयर करना और प्रोवाइडिंग फैसिलिटी एंड सपोर्ट, ये दो इसके मेजर टास्क थे, ये याद रखना। फिर कुछ और चीजें भी थी, जैसे मीडियम फॉर अवेयरनेस क्या था, ऑडियो विजुअल था, ऑडियो विजुअल था, प्रिंट मीडिया था, governmental and non governmental agencies थी, जैसे मेडिकल कॉलेज थे, हॉस्पिटल थे, पेरेंट थे, अदर क्लोज रिलेटिव, टीचर्स और फ्रेंड, इन सभी का इस्तेमाल किया गया। उसके अलावा एक और टारगेट था introduction of sex education in school, और उसके बाद proper information about reproductive organ, adolescence and related changes and sex education for adult, ये तमाम सारे टॉपिक इसमें शामिल किए गए। उसके अलावा sex abuse and another problem, another problem में क्या था, uncontrolled population growth, social evil like sex abuse and sex related crime, इन सबको शामिल किया गया। फिर action plan for reproductivehealth क्या था? सबसे पहले successful implement of various action plan to attain reproductivehealth for following arrangement. सबसे पहले क्या करना था, strong infrastructure, strong infrastructural facility, इसमें क्या था, हॉस्पिटल था और टेक्निकल असिस्टेंस था। उसके बाद professional expertise and material support, then statutory ban on amniocentesis and massive child immunization, इन तमाम सारे टॉपिक को इसमें शामिल किया गया। थोड़ा सा बात एमनियोसेंटेसिस के बारे में कर लें। इन एमनियोसेंटेसिस एमनियोटिक फ्लूइड, बच्चों एमनियोन क्या है, क्या आपको मालूम है एमनियोन क्या है? बेटा एम्ब्रियो के चारों तरफ चार मेम्ब्रेन होता है, जिसमें जो सबसे करीब मेम्ब्रेन एम्ब्रियो के होता है, this is called as amnion. अगर एमनियोन से थोड़ा सा फ्लूइड आप निकालते हो तो उसमें, उसमें फीटस की सेल भी आती है, फिर उन, उन फीटस की सेल का इस्तेमाल किया जाता है बच्चे में, उन फीटस की सेल का कल्चर किया जाता है और उनका असेसमेंट किया जाता है जेनेटिक डिसऑर्डर के लिए। बट पिछले कुछ टाइम में इस, इसका दुरुपयोग भी बहुत हुआ है सब चाइल्ड के सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए। तो ये छोटी-छोटी बातें हमें जो याद रखना है। तो एमनियोसेंटेसिस पे बहुत काम इसमें हुआ है, ठीक है। फिर उसके बाद population stabilizing and birth control, इसके बारे में हमें बात करना है, तो याद रखना। थोड़ा सा बात करेंगे वर्ल्ड पॉपुलेशन के बारे में, which was around two million, two, uh, two billion, two thousand million in 1900।
Rocketed to about 6 billion in 2000 and 7.2 billion in 2011 और बेटा आज की तारीख में 2024 में ये 8 बिलियन को क्रॉस कर चुका है। और याद रखना, ज्यादा पॉपुलेशन का मतलब क्या है? ज्यादा पॉपुलेशन का मतलब एक ऐसी आबादी को खड़ा करना जिसके लिए फूड मटेरियल आपके पास नहीं है, जिसके लिए फूड मटेरियल आपके पास नहीं है, जिसके लिए रहने की चीजें, जिसके लिए दूसरी चीजों को अरेंज करना आपके लिए पॉसिबल नहीं। एक ऐसी पॉपुलेशन को आप खड़ा कर रहे हो और ऐसी पॉपुलेशन को खड़ा करना निश्चित रूप से बच्चों बेहद खतरनाक है। ठीक है, तो चलिए फिर यहाँ से आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद इंडियन पॉपुलेशन की बात करें तो याद रखना, इंडिपेंडेंस के टाइम 1947 में हमारा पॉपुलेशन कितना था? 35 मिलियन मीन्स 35 करोड़। ठीक है, और ये, अ, याद रखना ये मई 11 को 1.2 बिलियन हो गया, मतलब 120 करोड़ ये हो गया। और आज की तारीख में ये 140 करोड़ से ज्यादा है, इस बात को याद रखना। ठीक है, फिर उसके बाद पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, ये जनसंख्या विस्फोट जो हमारे यहाँ हुआ उसका मेन कारण क्या है? A rapid decline in death rate. बच्चों इस बात को अच्छी तरह से याद रखना कि जब पॉपुलेशन को हम कंट्रोल करने का प्रयास करते हैं, प्लान करते हैं, तो सबसे पहले क्या होता है याद रखना, कोई भी देश जब भी कंट्रोल करने का प्रयास करेगा तो सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले उसमें डेथ रेट कम होगा, और जब डेथ रेट कम होगा तो अच्छा एकदम से उसका पॉपुलेशन ग्रोथ रेट बढ़ जाएगा। And this is called as population explosion. और हमारे देश में जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ है उसका मेन कारण infant as well as maternal mortality rate का कम होना, क्योंकि हमारे यहाँ मेडिकल साइंस ने तरक्की किया और मेडिकल साइंस की तरक्की की वजह से ऐसे हुआ कि बच्चों, नवजात शिशु और जो है उनकी माता की डेथ रेट कम हो गई, जिसके चलते पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो गया। चलिए बात करते हैं इस बारे में। A rapid decline in death rate, maternity mortality rate and infant mortality rate as well as an increase in number of people in reproducing age. Reproducing age का मतलब क्या होता है? 18-20 से लेकर 50-60 साल तक। Are possible reason for this. According to 2011 census report, the population growth rate was less than 2%, means 20 per thousand per year. बेटा पॉपुलेशन को हम काउंट करते हैं पर थाउजेंड पर। A rate at which population could increase rapidly अगर 2% से ऊपर जा रहा है, याद रखना हमारे यहाँ 1998 में, 1981 में, याद रखना 1981 में हमारा पॉपुलेशन जो रेट था वो 2% को पार कर गया था। और ये, अ, 1991 के सेंसस में भी it was more than 2%।
2011 के सेंसस में ये 2% से थोड़ा सा कम है, मार्जिनल डिफरेंस है। हम उम्मीद कर रहे हैं कि अब जब सेंसस होगा तो ये काफी कम होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब कॉमन कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड, अब पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है तो उसके लिए क्या करना है, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड, उन तरीकों का इस्तेमाल करना है जिससे हम पॉपुलेशन को कम कर सकें। ठीक है, पॉपुलेशन को मतलब कम करना तो दूर की बात है, कंट्रोल कर सके उन तरीकों का हमें इस्तेमाल करना। और एक अच्छा कॉन्ट्रासेप्टिव कैसा होना चाहिए? An ideal contraceptive should be user friendly, easily available, effective and reversible with no और लीस्ट साइड इफेक्ट। कैसा होना चाहिए? आसानी से इस्तेमाल करने लायक होना चाहिए, इफेक्टिव होना चाहिए और रिवर्सिबल होना चाहिए। रिवर्सिबल का मतलब ये कि जब हम बच्चे को पैदा करना चाहें तो पैदा कर सकते, ऐसा ना हो कि हमने एक बार इस्तेमाल किया फिर बच्चों को पैदा करना पॉसिबल ना रह जाए। It, um, also should in no way interfere with the sexual drive. Sexual desire में कोई डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। Desire on the sexual act of the user, उस पर कोई खास प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। ये कुछ कैरेक्टर हैं। अब हम कितने कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड इस्तेमाल करते हैं, फॉर्मूला याद रखेंगे, सोनी ब्रांड, इसका मतलब स्टेरिलाइजेशन और सर्जिकल मेथड, स्टेरिलाइजेशन और सर्जिकल मेथड जिसमें ट्यूबेक्टोमी भी आता है, वासेक्टोमी आ जाता है। ओ का मतलब ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल, एन का मतलब क्या है, नेचुरल मेथड, I three का मतलब intrauterine device, implant and injectable device, और बी का मतलब बैरियर मेथड। अब सबसे पहले हम बात करेंगे नेचुरल मेथड फॉर कंट्रासेप्शन के बारे में। इसमें पहला क्या है, पीरियोडिक एब्स्टिनेंस। बेटा पीरियोडिक एब्स्टिनेंस का मतलब जरा समझ लो। अगर मैं मेंस्ट्रुएशन साइकिल का डायग्राम आपको दिखाऊं तो एक से लेकर सातवें दिन तक, एक से लेकर बल्कि नौवें दिन तक फर्टिलाइजेशन की संभावना ना के बराबर है, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा वन टू नाइन। टेन से लेकर सेवनटीन तक फर्टिलाइजेशन की संभावना मैक्सिमम है। अगर टेन से लेकर सेवनटीन तक इंटरकोर्स ना हो या इंटरकोर्स हो तो कंडोम के साथ हो, तो ऐसे में फर्टिलाइजेशन की संभावना ना के बराबर रहेगी। मतलब टेन टू सेवनटीन या तो छोड़ दिया जाए। अगर आप और भी ज्यादा सेफ गेम खेलना चाहते हो तो eight to nineteen, but ten to seventeen तो छोड़ना ही होगा या सेफ सेक्स करना होगा। तो ऐसे में, ऐसे में, आ, ऐसे में फर्टिलाइजेशन और चाइल्ड बर्थ से बचा जा सकता है। This is called as periodic abstinence. दूसरा method, withdrawal of coitus interrupt.
कॉपुलेशन के दौरान, कॉपुलेशन के दौरान इंसेमिनेशन मतलब सीमेन के रिलीज होने के ठीक पहले अगर पेनिस को वजाइना से बाहर निकाल लिया जाए तो भी फर्टिलाइजेशन के चांस कम रहेंगे। तीसरा मेथड क्या है? Lactational amenorrhoea, absence of menstruation. बच्चों ऐसा माना जाता है कि बच्चे के जन्म के बाद जब तक ब्रेस्ट फीडिंग चल रहा है तब तक मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्टॉप हो जाता है। अगर इस तो इस समय सेक्स करने से ही माना जाता है कि फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, लेकिन ये तरीका ज्यादा से ज्यादा तीन चार महीने तक ही इफेक्टिव है और इसमें बहुत ज्यादा जोखिम भी है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना, बहुत जोखिम है इसमें, कभी भी कभी भी ये फेल हो सकता है, ठीक है ना। चलो तो आगे बढ़ाते हैं। तो ये हो गया लैक्टेशनल अमीनोरिया, लेकिन याद रखना वही बात है इसके बारे में। The method has been reported to be effective only up to a maximum period of 6 months following parturition. As no medicine or device are used in these method, ये बात अच्छी तरह से याद रखना, जो भी नेचुरल मेथड है उसमें कोई भी मेडिसिन का हम इस्तेमाल नहीं करते, इसलिए इनका साइड इफेक्ट बिल्कुल भी नहीं है, बट चांसेस ऑफ फेलियर लगभग 30% इन मेथड में है। अब उसके बाद आ जाओ बैरियर मेथड। बैरियर मेथड का मतलब क्या है? हमने सीमेन और वेजाइनल फ्लूइड के बीच में एक बैरियर लगा दिया। क्या लगा दिया? कॉन्डोम लगा दिया, ठीक है। और कॉन्डोम के बहुत सारे एडिशनल फायदे हैं, ये एसटीडी को भी बचाता है, aids को भी बचाता है। तो in barrier method ovum and sperm are prevented from physically meeting with the help of barrier. सबसे अच्छा बैरियर क्या है? Condom. Condom are barrier made of thin rubber latex sheet that are used to cover the penis in the male and vagina and cervix in the female just before the coitus. Copulation के ठीक पहले इसका इस्तेमाल करना। अब देखो ये मेल कॉन्डोम है, ये फीमेल कॉन्डोम है, मेल और फीमेल दोनों ही कॉन्डोम आज की तारीख में अवेलेबल है, इस बात को याद रखना। अब यहाँ पे देख लो, this can prevent conception. Nirodh is a popular brand of condom for the male. ये बेटा इंडिया में सबसे पुराना जो कॉन्डोम बनाने वाला ब्रांड है वो कौन सा है? Nirodh. Use of condom condom है condom has increased in recent year due to additional benefit of protecting the uh, user from contracting STI, sexually transmitted infection and AIDS. इससे भी ये बचाता है। तो पिछले कुछ सालों में कॉन्डोम का इस्तेमाल बढ़ गया है, इस बात को याद रखना। Both the male and female condom are disposable Can be self inserted and thereby give privacy to the user. Disposable है, मतलब एक बार ही इस्तेमाल होगा, उससे ज्यादा इस्तेमाल नहीं होगा। खुद इस्तेमाल किया जाता है तो ये प्राइवेसी को मेंटेन करता है। फिर diaphragm, cervical cap and vault, ये ऐसी डिवाइस है जो फीमेल में सर्विक्स के सामने जिसको रखा जाता है कॉपुलेशन के ठीक पहले, और ये सीमेन को सर्विक्स में एंटर नहीं करने देते। और ये कैसा है, रीयूजेबल है, बार-बार इस्तेमाल किया जा सकता है। देख लें क्या लिखा एनसीईआरटी ने, are also barrier method of rubber that are inserted into the female reproductive tract to cover the cervix cervix during coitus. They prevent conception by blocking the entry of sperm through the cervix. They are reusable. और अगर ये स्पर्मिसाइडल क्रीम, जेली और फोम ये ऐसी डिवाइस है। स्पर्मिसाइडल क्या है, ये स्पर्म को किल करती है। जेली और फोम क्या करता है, वेजाइना के मार्ग को एकदम से बंद कर देता है। अगर इनका भी इस्तेमाल कॉन्डोम के साथ किया जाए तो ये ज्यादा इफेक्टिव हो जाता है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखें। अब उसके बाद आता है इंट्रा यूटेराइन डिवाइस। बेटा ये डिवाइस क्या है, इनको जो है इंट्रा यूटेराइन डिवाइस को डॉक्टर फिट करता है, वेजाइना से लेकर यूटेरस में फिट किया जाता है। इनमें या तो केवल और इनमें या तो केवल ईस्ट्रोजन होता है या ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन दोनों होते हैं, या कोई दूसरा तरीका इसमें इस्तेमाल किया जाता है। चलो इसके बारे में थोड़ा बात कर लें। These uh, devices inserted by doctor or expert nurses in the uterus through vagina. These uh, intrauterine devices are presently available in the form of non-medicated IUD, जैसे लिप्स लूप है, कॉपर रिलीजिंग आईयूडी। कॉपर क्या करेगा, स्पर्म की स्पीड को कम करेगा, तो उसको क्या होगा, उसका फैगोसाइटोसिस हो जाएगा। कॉपर आईयूडी कौन सा है, CUT, copper T, copper seven and multi load three seventy five। और हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी भी है, जैसे प्रोजेस्टासर्ट एल एन जी ट्वेंटी, इनका भी इस्तेमाल किया जाता है। ये देख लो, ये कॉपर टी है। और इस्तेमाल किस तरह से करते हैं, यूटेरस में इस तरह से इसका इस्तेमाल करते हैं। ये भी इस डायग्राम में आपको दिखाई दे जाएगा। ये दोनों बातें इस डायग्राम में आपको बेहतर ढंग से समझ आ रही है। अब आईयूडी काम कैसे करता है? IUD increase phagocytosis of sperm within the uterus and the copper ion release, uh, released suppress sperm motility and the fertilizing capacity of sperm. Sperm की कैपेसिटी को कम करता है, उसका, उसके फर्टिलाइजेशन कैपेसिटी को कम करता है। IUD are, uh, are ideal contraceptive for the female who want to delay pregnancy and or space children, जो प्रेगनेंसी को डिले करना चाहते हैं। It is one of the most widely acceptable method of contraception in India. India में बहुत ज्यादा इस्तेमाल इसका होता है, इस बात को याद रखना। फिर oral, oral contraceptive pills, oral administration of small dose of either progestogen, pro, progestogen और progestogen और ईस्ट्रोजन कॉम्बिनेशन, या तो केवल प्रोजेस्टेरोन लेना है या प्रोजेस्टेरोन ईस्ट्रोजन कॉम्बिनेशन लेना है। Is another contraceptive, is another contraceptive used by female. Uh, they are used in the form of tablet and hence are popularly called the pills. Tablet के फॉर्म में इस्तेमाल होता है, इसलिए इनको पिल्स कहा जाता है। इनके लेने का पैटर्न क्या है, जरा इसको समझ लो बेटा। एक महीने में कुल मिलाकर इक्कीस दिन, इक्कीस दिन लेना है, ठीक है। और एक, अ, मेंस्ट्रुएशन साइकिल के एक से लेकर पांचवें दिन के बीच में किसी भी दिन चालू करना है। जैसे कि मान लो एक फीमेल थर्ड डे स्टार्ट करती है, तो फिर उसमें 21 डे ऐड करेंगे, 1 टैबलेट पर डे लेना है तो 24 तक लेना है। उसके बाद एक हफ्ते का ब्रेक कर देना है, ठीक है। फिर अगली मेंस्ट्रुएशन साइकिल में फिर मान लो कि सेकंड डे लिया, तो उस, उसके बाद सेकंड डे से स्टार्ट किया, 21 डे लगातार लेना है, मतलब मेंस्ट्रुएशन साइकिल के ट्वेंटी थर्ड डे तक लेना है। उसके बाद फिर एक हफ्ते गैप कर देना है। तो एक हफ्ते गैप के बाद स्टार्ट कब करेंगे, मेंस्ट्रुएशन साइकिल के वन टू फाइव डे, उसके बाद लगातार 21 डे पर डे 1 टैबलेट लिया जाएगा और उसके बाद, उसके बाद 1 वीक का गैप रहेगा। इतनी सी बात कुल मिलाकर आपको इसमें याद रखना, बस इतनी सी बात याद रखना, ठीक है। और उसमें भी याद रखना, सहेली जो टैबलेट है, अगर आप सहेली की बात करते हो तो ये जो है 1 वीक, मतलब ये 1 वीक जो है, मतलब एक हफ्ते में एक ही, एक ही टैबलेट लेना है। अब ये काम कैसे करता है, ये ओव्यूलेशन और इम्प्लांटेशन को रोक देता है और alter the quality of cervical mucus to prevent retarded entry of sperm. इसमें क्या सर्वाइकल म्यूकस बहुत ज्यादा थिक हो जाता है, जिसके चलते सर्विक्स लगभग बंद हो जाता है। और ये वाइडली एक्सेप्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव है, याद रखना। आईयूडी के साथ साथ इनका भी इस्तेमाल हमारे देश में बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। उसके बाद सहेली, याद रखना वर्ल्ड की ये बेस्ट ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल है। अ, सबसे पहली बात, ये नॉन स्टीरॉइडल है, वंस इन अ वीक। और इसका डेवलपमेंट कौन किया है, central drug research institute CDRI Lucknow में इंडिया ने इसका डेवलपमेंट किया है। इसका साइड इफेक्ट ना के बराबर है। फिर उसके बाद बात करते हैं इम्प्लांट। प्रोजेस्टेरोन अलोन और combination with oestrogen can also be used by female as injection और इम्प्लांट अंदर द, अंडर द स्किन। बेटा ये इम्प्लांट है, ये डायग्राम देख लो, और स्किन के अंदर, स्किन के अंदर सबक्यूटेनियस टिश्यू में इसको इम्प्लांट कर दिया जाता है। ये लगातार क्या करता है, लगातार ये ईस्ट्रोजन या प्रोजेस्टेरोन ईस्ट्रोजन को रिलीज करते रहता है, जिसके चलते, अ, मतलब जिसके चलते सेम ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव जैसा असर होता है, लेकिन ये 3 से लेकर 6 महीने तक चल जाता है, तो डेली टैबलेट लेने की जरूरत नहीं पड़ती। उसके बाद इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव, मान लो कभी ऐसा हो कि कॉन्ट्रासेप्शन फेल हो जाए या रेप हो जाए, तो अगर ऐसा हो जाए, मान लो कि कॉन्डोम फट जाए, तो ऐसे केस में इमरजेंसी पिल की जरूरत होगी। तो, अ, साइंटिस्ट ने एक इमरजेंसी पिल का डेवलपमेंट किया है जो इंटरकोर्स के seventy four, seventy two hours के अंदर मतलब लिया जा सकता है। ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ प्रोजेस्टेरोन और प्रोजेस्टेजन ईस्ट्रोजन कॉम्बिनेशन और, और IUD within 72 hour coitus have been found to be very effective as emergency contraceptive, as they could be used to, to avoid possible pregnancy due to the rape or casual unprotected intercourse. ठीक है, फिर आ जाओ यहाँ पे सर्जिकल मेथड और स्टेरिलाइजेशन। बेटा ये परमानेंट मेथड है, जब ये समझ में आ जाए कि अब फैमिली को नहीं बढ़ाना है, फैमिली कंप्लीट हो गई, तो फिर इसमें ऑपरेशन किया जाता है। मेल के केस में वास डिफरेंस को कट लगाते हैं, पहले कट लगाते थे, अब उसे बाउंड कर दिया जाता है, टाइटली उसे बाइंड कर दिया जाता है। फीमेल के केस में, फीमेल के केस में, ठीक है ना, फीमेल के केस में फैलोपियन ट्यूब को कट लगाते हैं, आजकल वाइंड कर, ठीक है। Uh, these are generally advice for the male and female partner as a terminal method of prevent any more pregnancy. जब फैमिली कंप्लीट हो चुकी है तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। Surgical intervention block gamete transport and thereby prevent conception. Uh, these techniques are highly effective, but their reversibility is very poor. एक बार हो गया तो उसको वापस करना बहुत ही कठिन है, ये इसमें दिक्कत है। फिर ये दो तरह का vasectomy as well as tubectomy. Sterilization procedure in male is called as vasectomy and that, uh, in the female tubectomy. In vasectomy, a small part of vas deferens is removed or tied up through a small incision on the scrotum, whereas in tubectomy, a small part of fallopian tube is removed or tied up through a small incision in the abdomen or through vagina. ठीक है, फिर selection of contraceptive, it need to be emph-, uh, emph-, emphasized that the selection of suitable contraceptive method and its use should always be undertaken in consultation with qualified medical professional. जो qualified medical professional उनके साथ लेना चाहिए। और याद रखना, कंसेप्शन, ये जो मतलब जितने भी कंसेप्शन को, प्रेगनेंसी को रोकने वाले तरीके हैं, ये नेचुरल मेथड नहीं है, बिकॉज प्रेगनेंसी एक नेचुरल मेथड है और ये एक नेचुरल मेथड के अगेंस्ट है। इस बात को दिमाग में सेट करके अच्छी तरह से रखना है। फिर इनके कुछ एक साइड इफेक्ट भी हैं, जैसे नोजिया है, abdominal pain, breakthrough bleeding, irregular menstruation bleeding और even breast cancer. Though not very significant, should not be totally ignored. बहुत ज्यादा महत्व नहीं है, लेकिन फिर भी ध्यान देना चाहिए। अब उसके बाद sexually transmitted infection, sexual intercourse से जिन बीमारियों का इन्फेक्शन होता है वो एसटीडी कहलाते हैं। और एसटीडी, uh, मतलब केवल सेक्सुअल इंटरकोर्स के अलावा इनका ब्लड के थ्रू भी इन्फेक्शन हो सकता है और इंट्रावीनस अगर इंजेक्शन लगाते हैं उसके थ्रू भी इनका इन्फेक्शन हो सकता है। जानने का प्रयास करते हैं ये कौन कौन सी बीमारियाँ हैं। इन्फेक्शन और disease which are transmitted through sexual intercourse are collectively called sexually transmitted infection or venereal disease or reproductive tract infection. Example क्या है? Gonorrhoea, syphilis, genital herpes, chlamydiasis, genital wart, trichomoniasis, hepatitis B and HIV. ठीक है, फिर इनका मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है? Among these HIV infection is most dangerous. These infection like hepatitis B and HIV can be transmitted by sharing of injection, needle, surgical instrument, etc. with infected person. Tra- transfusion of blood, uh, or from an infected mother to the fetus too. और इनमें ये दो तीन बीमारियाँ हैं जिनका इलाज नहीं है, हेपेटाइटिस बी का नहीं है, जेनिटल हर्पीज का नहीं है, एचआईवी इन्फेक्शन का नहीं, बाकी सब क्यूरेबल है, बाकी सबका इलाज हो सकता है। अब इनके सिम्टम क्या है? Early symptom of the most of these minor and including itching, fluid discharge, slight pain, swelling in the genital region. Infected female may often be asymptomatic, ऐसा भी हो सकता है कि कोई भी सिम्टम ना हो, and hence may remains undetected for long. This could lead to complication later, which include pelvic inflammatory disease, abortion, stillbirth, ectopic pregnancy, infertility और even cancer of the reproductive tract. ये बीमारियाँ भी इसमें हो सकती हैं। ठीक है, और याद रखना 15 से लेके 24 तक का जो टाइम है ये एज ग्रुप इसका हाईएस्ट रिस्क पर है। अब कंट्रोल मेजर क्या हो सकते हैं जानने का प्रयास करें। सबसे पहले avoid sex with a known partner, multiple partners, always try to use condom during coitus. In case of doubt one should go to a qualified doctor. कोई डाउट है तो भाई डॉक्टर के पास जाओ। अब उसके बाद बात करते हैं इनफर्टिलिटी। इनफर्टिलिटी का मतलब क्या है कि एक पति पत्नी या एक पेयर लंबे समय तक अनप्रोटेक्टेड सेक्स करता रहे, उसके बाद भी प्रेगनेंसी ना हो, this condition is called as infertility. ठीक है ना, तो चलो बात करते हैं इसके कौन कौन से एस्पेक्ट हैं। A large number of couple are over the world including India are infertile. They are unable to produce children in spite of unprotect, unprotected sexual cohabitation. Causing factor क्या है? The reason for this could be many: physical, congenital disease, drug, immunological और even psychological. Psychological कारण से भी ये हो सकता है। अब इससे इनफर्टिलिटी से बचने का तरीका क्या है? This is A R T. A R T In case of infertility the couple could be assisted to have children through certain special technique commonly known as assisted reproductive technology और ART. इसमें सबसे पहला कौन सा है? In vitro fertilization, IVF, ET and ZIFT. IVF fertilization outside to body in almost similar in the, बेटा मान लो कि फर्टिलाइजेशन में कहीं कोई दिक्कत है, स्पर्म का नंबर कम होने की वजह से या किसी भी कारण से, तो इसमें क्या करेंगे? इसमें एग और सीमेन को बाहर निकालेंगे और उसका इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कराएँगे, जिसे कॉमन बोलचाल की भाषा में क्या बोलते हैं? टेस्ट ट्यूब बेबी बोलते हैं। तो पहले उसका फर्टिलाइजेशन कराएँगे, फिर फर्टिलाइजेशन कराने के बाद कैसे करेंगे याद रखना, उसके बाद एम्ब्रियो ट्रांसफर ईटी करेंगे। तो सबसे पहले इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, फिर एम्ब्रियो ट्रांसफर, फिर जाइगोट इंट्राफैलोपियन ट्यूब। अगर जाइगोट का ट्रांसप्लांट करेंगे तो कहाँ करेंगे? वो करेंगे फैलोपियन ट्यूब में। This is called as ZIFT। और अगर एम्ब्रियो का करना है तो एम्ब्रियो का कहाँ करेंगे? यूटेरस में। This is called as EU। ठीक है। In this method popularly known as test tube baby program, ova from wife or donor, female and sperm from husband and donor male are collected and are, uh, induced to form zygote under simulated condition in the laboratory. ठीक है। ZIFT, the zygote or early embryo, uh, with up to 8 cell blastomere could be transferred into the fallopian tube. ZIFT, zygote intrafallopian transfer. अगर 8 सेल से ज्यादा का एम्ब्रियो हो जाता है, अच्छा, embryo formed by in vivo fertilization, fusion of gamete within the female, also could be used for such transfer to assist those female who cannot con-, cannot conceive. मान लो कि फीमेल जो है मतलब फर्टिलाइजेशन के लायक है लेकिन यूटेराइन डेवलपमेंट के लायक नहीं है, तो उसमें ऐसे किया जा सकता है कि गैमीट को मतलब फर्टिलाइजेशन फीमेल की बॉडी में कराया जाए, उसके बाद उसको निकाला जाए, या, अ, ओब-, फर्टिलाइजेशन से पहले ओ-, ओवम को जो है बाहर निकाल लिया जाए। Transfer of ovum collected from a donor into the fallopian tube, gamete intrafallopian transfer of another female who cannot produce one but can provide suitable environment for fertilization and development. तो जो फर्टाइल फीमेल है उसका ओवा लेकर ऐसी फीमेल के फैलोपियन ट्यूब में डाला जाए जो ऊजेनेसिस नहीं कर सकता, जिसके लिए ऊजेनेसिस करना पॉसिबल नहीं है, बट जो बा-, जिसका, जिसके लिए यूटेराइन डेवलपमेंट पॉसिबल है। ठीक है। फिर A I and I U I infertility Cases either due to the inability of male partner to inseminate the female or due to the very low sperm count in the ejaculation could be corrected by artificial insemination technique. अगर मेल में स्पर्म या तो बिल्कुल नहीं है या बहुत कम है तो इस, अ, एआई टेक्निक आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का इस्तेमाल किया जा सकता है। In this technique the semen collected either from the husband और a healthy donor is artificial introduced into the vagina और into the uterus, IUI, intrauterine insemination of the female. ठीक है, फिर चैलेंज अगेंस्ट एआरटी, एआरटी के सामने कुछ चैलेंज भी हैं। Through option are many, all this technique require extremely high, uh, preci-, <clears throat> precision handling by specialist professional and expensive instrumentation. Therefore, these family are presently available only in very few centers in the country. Obviously, their benefit is, their benefit is affordable only a limited number of people. बहुत महंगे, बहुत महंगे तरीके हैं, बहुत ही कम लोगों को अवेलेबल हो सकते हैं क्योंकि बहुत ही एक्सपर्ट लोगों की जरूरत पड़ती है। हालांकि अब ये कंडीशन नहीं है, अब इसके एक्सपर्ट है और कॉस्टिंग भी अब कम है। तो बेटा कुल मिलाकर इतनी बातें हमें पढ़ना थी, इतनी बातें हमें पढ़ना थी reproductivehealth में, जिनको हमने पढ़ लिया है। मेरा 25 साल का एक्सपीरियंस आपके सामने है, इसके बाहर क्वेश्चन जाने की संभावना न के बराबर। तो केवल इतना ही तैयार करें इस समय। अगर आपने डिटेल में तैयार कर रखा है तो इस वीडियो को आप रिवीजन मानकर चलें, आप ये मान के चलें कि आप चीजों को रिवाइज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये करके देखें और मेरा दावा है आपको बहुत सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। Okay, all the best.